दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडियन रेलवे में एक वैकेंसी आई है उसके बारे में। दोस्तों यहाँ पर जो वैकेंसी आई है वो कोंकण रेलवे की तरफ से आई है, जिसमें डिग्री और डिप्लोमा स्टूडेंट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। किसी भी प्रकार का कोई भी एग्जामिनेशन यहाँ पर नहीं रखा गया है, किसी भी प्रकार की कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस नहीं रखी गई है। ऑल ओवर इंडिया से सभी स्टूडेंट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। किसी भी प्रकार का कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है, किसी प्रकार का कोई भी इंटरव्यू आपके लिए यहाँ पर नहीं होने वाला है। तो क्या क्राइटेरिया होने वाला है, किस तरीके से आपको अप्लाई करना है, नोटिफिकेशन को कहाँ से डाउनलोड करना है, मैं डिटेल से बात करने वाला हूँ इस वीडियो में। तो आप बने रहिए वीडियो के एंड तक ताकि आपको हर एक चीज़ समझ में आ जाए। इसी के साथ हम आज की वीडियो शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, ये रहा इनका Official notification. Konkan railway corporation limited की तरफ से नई वैकेंसी आई हुई है। इसमें जो वैकेंसी आई है वो ट्रेनिंग अप्रेंटिसशिप के लिए आई है 1973 एक्ट के थ्रू। इसमें डिप्लोमा वाले, डिग्री वाले दोनों स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं। तो मैं डिटेल से बात करने वाला हूँ नंबर ऑफ वैकेंसीज के बारे में, ठीक है ना, क्योंकि इसमें सभी ब्रांच एलिजिबल रहने वाली है, civil, mechanical, electrical, signal and telecommunication. Same criteria आपका यहाँ पर डिप्लोमा वालों के लिए भी रखा गया है। देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर बीए Civil के लिए, जिसमें नंबर ऑफ वैकेंसी थर्टी है। यहाँ पर आप क्या देखेंगे दोस्तों कि यहाँ पर जो अलग अलग स्टेट है उसके लिए यहाँ पर वैकेंसीज निकाली हुई है, महाराष्ट्र, मडेगांव और कारवार के लिए, ठीक है। नंबर ऑफ वैकेंसी थर्टी है। इलेक्ट्रिकल बीई के लिए भी यहाँ पर थर्टी वैकेंसीज है। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन के लिए यहाँ पर अट्ठारह वैकेंसीज है। मैकेनिकल वालों के लिए नाइन वैकेंसीज है। यदि आप डिप्लोमा Civil से है तो ट्वेंटी फोर वैकेंसीज है। डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल के लिए यहाँ पर ट्वेंटी एट वैकेंसी का क्राइटेरिया रखा हुआ है। Total number of vacancy one thirty nine है, जिसमें महाराष्ट्र डिवीजन के लिए एट्टी थ्री है, मडेगांव डिवीजन के लिए एटीन वैकेंसी है और कारवार के लिए यहाँ पर थर्टी एट वैकेंसी का क्राइटेरिया इन्होंने यहाँ पर दिया हुआ है। लिखा हुआ है कि यदि आपने दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार बीस और दो हज़ार इक्कीस में आपकी डिग्री कंप्लीट की हुई है, आप अप्लाई कर सकते हैं। यदि आपके पास एक साल से या एक साल से ज़्यादा का एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकते। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं, या आपके पास मिनिमम छः आठ साल का भी एक्सपीरियंस है तो भी आप अप्लाई यहाँ पर कर सकते हैं। इसमें कोई भी दिक्कत इसमें नहीं आने वाली है, ठीक है ना। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब हम आगे बात करते हैं कि अपनी अपनी कैटेगरी के अकॉर्डिंग आप यहाँ पर वैकेंसीज देख सकते हैं। जो कैटेगरी नहीं है उसके लिए आपको यहाँ पर फॉर्म को फिल आउट नहीं करना है दोस्तों। देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं पॉइंट नंबर वन की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में। इन्होंने यहाँ पर दिया हुआ है यदि आप स्टेट ऑफ महाराष्ट्र से है, ठीक है, या आप गोवा से है या आप कर्नाटका से है, है ना, तो आपको यहाँ पर प्रेफरेंस दी जाएगी। It means जो स्टूडेंट यहाँ से आते हैं पहले उनको रखा जाएगा, then अलग स्टेट के रखा जाएगा। लेकिन ऑल ओवर इंडिया से सभी स्टूडेंट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। आपको इसमें किसी प्रकार की कोई भी दिक्कत नहीं होगी दोस्तों, बट इन्होंने एक क्राइटेरिया यहाँ पर दिया हुआ है। अब हम आगे बात करते हैं कि यदि आपने यहाँ पर डिप्लोमा किया हुआ है या आपने डिग्री की हुई है, आपके पास यहाँ पर फुल टाइम होना चाहिए। पार्ट टाइम वालों के लिए यहाँ पर कोई भी वैकेंसीज नहीं रखी गई है।
बीई वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं, बैचलर डिग्री वाले, ठीक है ना। बीटेक वाले इसमें अप्लाई नहीं कर सकते। ये काफ़ी ज़्यादा दोस्तों को टेंशन रहता है कि सर बी वाले अप्लाई कर सकते हैं या बीटेक वाले। तो इन्होंने यहाँ पर क्लियर लिखा हुआ है कि B in civil, B in mechanical, B in signal and telecommunication वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। डिप्लोमा आपके पास रेगुलर होना चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आपका यहाँ पर नॉन रेगुलर है, आपको रेगुलर होना पड़ेगा। आपके पास फाइनल डिवीजन की मार्कशीट होना चाहिए, ठीक है। यदि आप फाइनल ईयर में हैं तो आप अप्लाई यहाँ पर नहीं कर सकते हैं। एज लिमिट की यदि हम बात कर लेते हैं, यहाँ पर 18 से 25 साल मैक्सिमम एज रखी गई है, ठीक है। अलग अलग कैटेगरी के लिए अलग अलग एज रिलैक्सेशन यहाँ पर दिया हुआ है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब हम आगे बात करते हैं, कुछ फिजिकल टेस्ट होगा आपका, यहाँ पर ट्रेनिंग होने वाली है जो कि एक साल तक चलने वाली है, जिसमें आपको स्टाइपेंड दिया जाने वाला है। ग्रेजुएट अप्रेंटिसशिप के लिए यहाँ पर चार हज़ार नौ सौ चौरासी रुपये पर मंथ मिलने वाली है। टेक्नीशियन डिप्लोमा वालों के लिए यहाँ पर तीन हज़ार पाँच सौ बयालीस रुपये पर मंथ दिए देने वाले हैं। किसी प्रकार का टीए दिए नहीं देने वाले हैं। अप्लाई करने के लिए आपको इनकी Official Website पर विजिट करना है। Official Website की लिंक आपको हमारे Telegram चैनल पर मिल जाएगी, आप जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर आपको पीडीएफ भी अवेलेबल रहती है, वहाँ से जाकर डाउनलोड करेंगे, आपको सभी चीज़ें वहाँ पर मिल जाएगी, ठीक है। कोई प्रॉब्लम लगती है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं वहाँ पर सभी दोस्तों को रिप्लाई करने की पूरी पूरी कोशिश करता हूँ। देखिए दोस्तों, यहाँ पर सौ रुपये का चार्ज रखा गया है, ठीक है। लेकिन जो एस सी एस टी है, फीमेल कैंडिडेट है, माइनॉरिटीज़ वाले हैं, जो वीकर सेक्शन से आते हैं या फिजिकली हैंडीकैप्ड है, उनके लिए किसी भी प्रकार का कोई भी यहाँ पर फीस नहीं रखी गई है। बाकी आप देख सकते हैं कि सीरियल नंबर टू में जो आपका रखा गया उसके लिए यहाँ पर सौ रुपये रखे गए हैं, ठीक है। बाकी आप सभी चीज़ें यहाँ पर देख सकते हैं। तो I hope दोस्तों पूरी चीज़ें आपको यहाँ पर समझ में आई है। कोई क्वेरी रहती तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं वहाँ पर सभी दोस्तों को रिप्लाई करने की कोशिश करता हूँ। यदि वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें, ताकि वहाँ तक उनके पास भी ये नोटिफिकेशन पहुँचती रहे और उनको पता लगे। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर हिट करें, इससे आने वाली जॉब की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाएगी। अब हम मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप हमारे साथ बने रहिए। Thank you for watching.